जानना चाहते हो Tata Neu Credit Card के बारे में? तो तुमने बिल्कुल सही video चूज़ किया है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे थे इस क्रेडिट कार्ड के बारे में, जो कि आपको एच डी एफ सी के तरफ से इशू होके मिलेगा। तो ये video डिवाइडेड है कुछ पार्ट्स में, जिसमें हम आपको बताएंगे कि ये क्रेडिट कार्ड है क्या, इसमें ऑफर्स क्या-क्या हैं, फीस कितनी है, ज्वाइनिंग फीस कितनी है और फिर चार्जेस कितने हैं इसके, फिर आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए इसके लिए, फिर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए और फिर अप्लाई कैसे करें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड के बारे में। तो ये खास करके एयरपोर्ट्स के लिए ज़्यादा बेहतरीन है। मतलब आप एरोप्लेन से ट्रैवल करना पसंद करते हो और आप उसकी टिकट्स लेते हो तो उसमें आपको बहुत सारे कैशबैक मिलने वाले हैं। आपके 2500 से ज़्यादा के शॉपिंग पे आपका तुरंत ईएमआई आप उसे बना सकते हो, ठीक है। और अगर आपकी कोई भी हवाई हादसा हो जाती है तो आपको कंपनी की तरफ से फ्री हॉस्पिटैलिटी कवर मिलने वाली है, वो भी लाखों रुपए की। टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाइड। और बस खर्च करो और इनाम जीतते रहो। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ ऑफर्स की, जो कि काफ़ी बेहतरीन लगे मुझे। तो आपके हर शॉपिंग पर, मतलब आपके हर स्पेंड पे आपको किसी ना किसी ऐप का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है या फिर आपको एक फ्री में फ़्लाइट टिकट्स तक मिल सकती है। उसके साथ साथ आपको शॉपिंग वाउचर्स भी मिलते हैं। तो रिवॉर्ड्स तो मुझे काफ़ी सही लगे। वैसे अगर आपको मतलब आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाता है, आपका क्रेडिट कार्ड के साथ कोई फ्रॉड हो जाता है, तो बस आपको उस फ्रॉड ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट दे देनी है और आपसे वो चार्ज नहीं लिए जाएंगे जो कि फ्रॉड किया गया था जो पैसों का। इसका मतलब यह है कि आपके कार्ड से अगर कोई भी गलत इस्तेमाल होता है तो आपका वो पैसा माफ़ कर दिया जाएगा। वैसे अपने कार्ड को बचा के रखें, गलत इस्तेमाल ना ही होने। तो अब बात कर लेते हैं इसके फीस और चार्जेस की। तो ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपये है और एनुअल फीस भी पाँच सौ रुपये है, जो कि माफ़ हो सकते हैं, वो भी लिमिटेड टाइम पीरियड के साथ। तो डॉक्यूमेंट नीडेड अब क्या क्या है, इसमें डॉक्यूमेंट्स आपके क्या क्या लगने वाले हैं, अब आइए देखते हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं, आधार, पैन और बैंक अकाउंट बस आपका होना चाहिए और आधार और पैन आपस में लिंक्ड होना चाहिए। अगर आपका आधार और पैन लिंक्ड नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर जल्दी से उसे लिंक करो। और अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की। तो इसमें आपकी उम्र 21 से पैंसठ साल होनी चाहिए। और अब बात कर लेते हैं एम्प्लॉयमेंट स्टेटस की। तो आप एम्प्लॉयड होने चाहिए या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड होने चाहिए, ठीक है, मतलब सैलरीड होने चाहिए या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड। और सैलरीड लोगों के लिए मिनिमम इनकम है, मिनिमम मंथली इनकम है आपका बीस हज़ार रुपये और सेल्फ एम्प्लॉयड का मिनिमम मंथली इनकम होना चाहिए पचास हज़ार रुपये। अब बात कर लेते हैं इसको अप्लाई कैसे करना है। तो इसको अप्लाई करने के लिए आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है या फिर कहीं इंटरनेट पर इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हमारे टीम ने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, बस उस लिंक पर टैप करना है। उसके बाद आपसे कुछ डिटेल्स पूछे जाएंगे, वो डिटेल फिल करना है। उसके बाद आपको बता दिया जाएगा आप एलिजिबल हैं या नहीं। ये फर्स्ट स्टेप में होगा। और अगर आप एलिजिबल हो जाते हैं तो उसके बाद आगे का और कुछ छोटे स्टेप्स हैं, उन्हें कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद आपको अप्रूवल का मैसेज एसएमएस पे आ जाएगा और उसके बाद आपको कुछ ही देर के बाद आपकी क्रेडिट लिमिट भी आपको दे दी जाएगी। या आप किसी और बैंक के क्रेडिट कार्ड के बारे में जानना चाहते हो तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम ज़रूर करें, हमारी टीम आपकी ज़रूर हेल्प करेगी। और ऐसे ही बैंक्स, क्रेडिट कार्ड्स और ऑफर्स के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर किसी भी आपके दोस्त को क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत है तो आप इस video को ज़रूर उनके साथ शेयर करें। धन्यवाद।